बनिहाल तहसील के सुदूर गावों से आए 23 सरपंचों पंचों और अनप्रवावशाली वेक्टियों ने बनिहाल इस्तित आर्मी यूनिट द्वरा आयोजित एक शैच्छणिक एवं उस्वातर तूर में बढ़ चलका इस्सा लिया इस टूर के दोरान सरपंचों ने दिल्ली में जामा मस्जिद, लाल किला, इंडिया गेट, कुतम मुनार, मेट्रो टेन में सफर के साथ गुदरपुर में पेचोला जील का भी ग्रमर किया सरपंचों ने दिल्ली इस्थित गय सरकाई संसान साक्षी को भी करीब से जाना जोकी मैला समयक्ति करें और बाल विकास के लिए दिदिवद्ध है इस तूर में सरपंचों ने ग्राम पंचायत तेलोनियों में पहुँचकर देश के बाती रिस्थों में चल गही पंचायती राइस प्रवाली पे भी अपने आपको अबगत कराया आपको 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 Ä मेरा सारा परिवार है इन सारी बातों के लेकर गाव में जाता हूं और गाव में पीने का पानी कैसे ठीक हो सबके लिए सिक्सा की व्यवस्ता ठीक कैसे हो सकती है स्वास्ते सेवाएं कैसे सब के लिए ठीक हूँ और सरकारी जो योजनाये हैं पंचायित में आती है गरामसबा क्यों जरूरी है हमें क्यों गरामसबा में जाना चाहिए किस तरिके से हमारी हक हम ले सकते हैं तो सारे जितनी भी हमारे हक की बाते हैं को जाके गाम में बताता हूं, योजनाओं की बातों को काम में बताता हूं, सरकारी योजनाओं कितनी उनकी बाते बताता हूं, और कभी-कभी अपनी अंदर की बात भी करता हूं, मान लीजिए कहीं बहुत सारा आप जानते कितनी रिश्वत कोरी मची है, किस तरीकेसे पैसे जाता हूं, तो उनपर कैसे ब्रेक लगे सूचना के अधिकार कैसे हम काम में लें में। प्रभ्लम आरे जासले ही जरसलाइब का तो इसलिए गाव में सब बच्चे बुजर्ग सब मुझे प्यासे चाछा जी गहते हैं आप लोग दिलोनिया परपादारें आप दिलोनिया आयें। इसके साथी साथ इस दल ने किशंगर इस्तित मार्बन पैप्री और लगु उद्योक कारकरमों का भू दरमण किया। इस तूर के दोरान सरपंचे ने नौइडा इस्थित नौइडा उनिवर्सिटी और उदापुर इस्थित पैसिफिक उनिवर्सिटी में पढ़ रहे जम्मू कश्मीरी मूल के छात्र छात्राओं से मिलिये के और अनवाव बाटने के एफसर का भी खूब लाब उठाया आप जो खाल के एजे अनागे के अंजर है और एक बजी परसद दे होए कि जिसके तक्मिर के लिया दे पहुत करती है और आप यकीन का ये आप तहरा है हमारे रियासच अपश्च में का अगर इस जहरे में किसी पी सुष्च के दाख आए पहली दे याद का अगसर भी है और जिन्दगी पहला है साथ ही साथ सरपंचो को हमबाला इसके वीटा मिल्क प्लांट में दुख दुख पादों को बनाने से जुड़े कई पहलों से वी रूबरू कराया गया इस टूर का सभी सरपंचो के लिए सबसे रोमांचक और यादगार अनुवव अजमेर इस्तित विश्य प्रसिद्ध दरगा शरीफ के दरबार में जियारत करना था मानो जैसे उनका कोई सपना ही सच हो गया हो अंत में श्री निगर के निशाद बाग और डल जील का ब्रमा करते हुए सबी सरपंचो ने सफरे गुनस्तान को हमेशा हमेशा के लिए अपने दिनों में गयद कर लिया